नमस्कार प्रिय दर्शकों, आप सबका हमारे इस YouTube channel astro CP Tripathi में बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, सबसे पहले तो आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं, अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि और भी वीडियो आप हमारे जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो आपके पास पहुंचे और हमारे वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। दर्शकों, आज जो विषय लेकर के हम उपस्थित हैं, वीडियो है टॉयलेट के ऊपर में। टॉयलेट किस दिशा में बनाना चाहिए, शौचालय का निर्माण किस दिशा में करना चाहिए, शौचालय में सीट किस तरफ बैठाएं, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, इसी विषय के साथ आज हम चर्चा के लिए उपस्थित हुए हैं। तो ध्यान दें मित्रों कि कहीं अगर गलत आपका टॉयलेट बन जाए तो वो उसका परिणाम बहुत ही गलत हो सकता है। वास्तु के अनुसार टॉयलेट नकारात्मक ऊर्जा का स्रोत है, इसलिए इसको सही दिशा के अनुसार बनाना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए आप एक अच्छे ज्योतिष से परामर्श ले सकते हैं, क्योंकि अगर टॉयलेट बनाते समय दिशा का ध्यान नहीं रखा गया तो बाद में गंभीर परिणाम भुगतना पड़ सकता है। मित्रों, पुराने समय में नकारात्मक ऊर्जा को रोकने के लिए शौचालय और स्नानघर दोनों अलग-अलग बनाए जाते थे, लेकिन आजकल जगह की कमी और अल्पज्ञान के कारण लोग दोनों को एक साथ बनाते हैं, जिस वजह से वास्तु दोष भी उत्पन्न हो जाता है। ऐसे में कुछ उपाय करके आप वास्तु दोष को दूर कर सकते हैं और इसके उपाय मैंने पिछली पोस्ट में बताए हैं सेप्टिक टैंक वाले में। अब बात आती है कि टॉयलेट में उसकी सही सीट की सही दिशा की जानकारी हमें कैसे प्राप्त हो। तो टॉयलेट, टॉयलेट में उसकी सीट की सही दिशा की, क्योंकि टॉयलेट में सबसे ज़रूरी टॉयलेट ही होती है। आज की इस पोस्ट में हम आपको, मतलब आज के इस वीडियो वाले पोस्ट में हम आपको इसकी टॉयलेट सीट की सही दिशा के बारे में बताएंगे। वास्तु के अनुसार टॉयलेट सीट की सही दिशा क्या होनी चाहिए। मित्रों, वास्तुशास्त्र के अनुसार टॉयलेट सीट हमेशा नैऋत्य मतलब दक्षिण पश्चिम दिशा में रखना चाहिए। वास्तु के अनुसार शौच करते समय अपना मुख दक्षिण या उत्तर की तरफ रखना चाहिए, लेकिन हमेशा ध्यान रखें कि जब भी हम टॉयलेट करें तो हमारा टॉयलेट करते समय जो मुंह हो वो उत्तर की तरफ ज़्यादा हो। इसलिए आप समझ गए होंगे कि टॉयलेट का सीट हमेशा हमारा पीठ भाग दक्षिण की तरफ हो और मुंह हमारा टॉयलेट करते समय उत्तर की तरफ हो। वास्तु के अनुसार शौच करते समय टॉयलेट का दरवाज़ा पूरा बंद होना चाहिए।
वास्तु के अनुसार टॉयलेट बनाते समय ध्यान जरूर दें ये बातें कि टॉयलेट में खिड़की पूर्व दिशा की ओर खुलनी चाहिए या खिड़की उत्तर दिशा की तरफ खुलनी चाहिए। टॉयलेट और स्नान घर को कभी भी एक साथ नहीं बनाना चाहिए। टॉयलेट को भूलकर भी ईशान कोण मतलब उत्तर पूर्व की दिशा में नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि यह दिशा देवताओं की दिशा होती है और इस दिशा में टॉयलेट बनाने से आप पाप के भागी बनते हैं और मानसिक तनाव और तरह-तरह की परेशानियां आती है। रसोई घर और टॉयलेट कभी भी आमने सामने नहीं होने चाहिए। टॉयलेट में कमोड हमेशा नैऋत्य मतलब दक्षिण पश्चिम दिशा में ही बनाएं। दक्षिण दिशा में बनाना भी सही है और पश्चिम दिशा में भी बनाना सही है। अगर आप टॉयलेट का प्रयोग नहीं कर रहे हैं तो उसका दरवाज़ा बंद रखें, क्योंकि टॉयलेट से आने वाली बदबू घर में नकारात्मक निगेटिव एनर्जी को फैलाती है। पढ़ाई करते समय टॉयलेट के सामने नहीं बैठना चाहिए, इससे एकाग्रता पर प्रभाव पड़ता है। वास्तु के अनुसार टॉयलेट में आईना वास्तु के अनुसार ही होना चाहिए, अन्यथा घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है और घर के सदस्यों के स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। टॉयलेट कभी भी पूर्व या उत्तर की दीवार से सटा हुआ नहीं होना चाहिए। टॉयलेट में गहरे रंग की टाइल्स का इस्तेमाल भी ना करें। वास्तु के अनुसार टॉयलेट में नीले रंग की बाल्टी का प्रयोग करना शुभ माना जाता है। अगर टॉयलेट का दरवाज़ा बेडरूम में खुलता है तो उसे हमेशा बंद रखना चाहिए। आप बाथरूम के दरवाजे पर पर्दा लगा सकते हैं। टॉयलेट की हर दो से तीन दिन बाद सफाई करते रहें, इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होती रहती है। अगर टॉयलेट में वास्तु दोष है तो उसमें एक कटोरी साबुत नमक रखें और इसे हर महीने बदलते रहें। इससे घर के कई वास्तु दोष दूर होते हैं। मित्रों, उम्मीद करता हूं कि वास्तु के अनुसार टॉयलेट फीट की दिशा से संबंधित पोस्ट आपको पसंद आई होगी और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और कमेंट करना कमेंट बॉक्स में न भूलें। अपने विचार दें ताकि हम आगे भी ऐसी वीडियो आपके बीच ला सके। धन्यवाद।